दिली के सफदर गंज से चलकर रामायड सरकिट एक्सप्रेस ट्रेन आयोधिया कैंट रेलवे स्टेशन पहुची जहां पर रेलवे स्टेशन पर रेलवे विभाग के अधिकारियों ने तीर्थ यात्रियों का स्वागत किया तो वहीं तीर्थ यात्रियों ने आयोधिया की ध आयोधिया के लिए रामायन एक्सपर्स क्रेट तीर्त यात्री रवाना होंगे अयोधिया पहुंचे तीर्त यात्री उन्हें मोधी जी का अभार प्रकट किया है। बहुत ही अच्छा लगा। दरसल कल शाम साड़े चार बजे काशी के लिए रवाना होगी रामायन एक्सपर्स ट्रेन में श्रधालू को लहसुन प्याज से रहे साथिक भोजन परोसा जा रहा है। इतनी अधिक हमें इसके लिए खुशी हो रही है और हमें पहला अफसर जो शुरू हुआ है इस जात्रा का और हमें इसके लिए अफसर प्राप हुआ है। अधिक हमें आए हैं बहुत अच्छा लग रहा है और हम चाहते हैं कि आगे हम जिन मंद्रों में जाएं और उन्हें देखें क्योंकि मेरा ये अधिक हमें आने का पहली बार है। और मैं चाहती हूँ कि मेरा अनुभव भी बहुत ही अच्छा रहे ताकि मैं जाकर और लोगों को भी इसके लिए प्रेरित कर सकूँ। मेरा नाम नीलम टककर है। मोदी जी का बहुत बहुत आभार है कि आज हमें यह स्वभाग्य मिला है जिसकी वेज़े से हम यहां योद्या आई हैं। और राम चंद्र जी के राम लला के दर्शन करेंगे और उसका लाव उठाएगे। योगी जी के यहां आने के बाद भी हमारा योद्या में जो स्वागत हुआ है बहुत अच्छा लगा हमें। मन्जु शर्मा।